तो आज मैं आपसे भी को इस वीडियो में मसूर दाल की क्रीम बनाना सिखाऊंगी यह क्रीम बहुत ही असरदार है और यह 100% नाचुरल इंग्रीडियन्स से बनी है और इसको लगाने से आपकी स्किन लाइटन वाइटन और ब्राइटन होगी और आपके चेहरे पर से सारे दा बार्ग स्पोट्स को भी बिल्कुल जड़से खतम कर देगी और इस मसूर दाल की क्रीम को बनाना है आपको सबसे पहले इस प्राइब को बनाने के लिए मसूर दाल चाहिए तो सबसे पहले आप एक कर्टोरी में दो से तीन बड़े चमच लाल मसूर दाल ले लुकिन दाल गुलाब जल यानि की रोज वाटर डालिए और इसको रात बर भिगो कर छोड़ दीजिए और रात पर भिगोने के बाद आपकी लाल मसूर दाल कुछ इस तरह दिखेगी ये सॉफ्ट और काफी फूल चुकी होगी जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रही है और अब हमें इस भीगोई लाल मसूर दाल को अच्छे से पीसना है और यहाँ पर मैं एक blending jar का use कर रही हूँ इस दाल को पीसने के लिए आप उस blending jar में भीगोई मसूर दाल और उसके साथ साथ जिसमें ये दाल भीगी हुई थी वो पानी भी डाल कर अच्छे से दोनों को पीस लीजिए और एक स्मूध पेस्ट बना लीजिए और जब ये दाल अच्छे से पिस जाए तो ये आपका मसूर दाल पेस्ट रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगा और ये पेस्ट रनी कंसिस्टेंसी यानि की पतला होना चाहिए काफी ताकि इसे छानने में असानी हो और जैसे कि मैंने आपको बताया अब आपको इस पेस्ट को अच्छे से छानना है और यहाँ पर मैं एक छानने का यूज़ कर रही हूँ और अगर आप चाहें तो आप कोई कॉटन या मलमल का कपड़ा ले सकते हैं इस paste को चानने के लिए और इस paste को अच्छे से चानने के बाद तो चलिए अब देखते हैं कि red lentil या लाल मसूर की दाल की cream कैसे बनाए जाए तो इस cream को बनाने के लिए सबसे पहले आप एक कटोरी में ये चाना हुआ लाल मसूर दाल का paste तीन से चार चमच ले लिजीए उसके बाद उसके अंदर आप दो बड़ी चमच glycerine डालिए glycerine के बाद आपको इसके अंदर लेड़ चमच वाइट मिनी ऐल दालना है और अगर आपके पास वाइट मीनी ऐल नहीं है तो आप आलिव ऑयल का भी यूस कर सकते हैं और अब vitamin oil डालने के बाद अब आपको इन सभी ingredients को अच्छे से mix करना है ताकि ये तीनो ingredients अच्छे से mix हो जाएं और एक दूसरी के अंदर अच्छे से combine हो जाएं और सबी ingredients को अच्छे से mix करने के बाद अब आपको last में दो बड़े चम्मच aloe vera gel डालना है और फिर से सब को अच्छे से mix करना है ताकि एक बहुती smooth, creamy और lumpery paste बन सके और सबी ingredients बहुत अच्छे से mix होने के बाद आपकी लाल मसूर दाल की cream ready है और वो कुछ इस तरह दिखेगी और ये cream बहुत ज़्यादा creamy, fluffy और lumpery होनी चाहिए जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रही है और इस cream की consistency medium होनी चाहिए ना ही ज़्यादा thick और ना ही ज़्य तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस cream को कैसे store करना है और इस cream को store करना भी बहुत ही असान है आप इस cream को किसी भी airtight container में room temperature पर 10-15 दिन तक store कर सकते हैं और ये लाल मसूर दाल की cream 100% natural और 100% effective है आपकी skin को lighten और वाइटन करने के लिए इसके अंदर सारे natural ingredients है जो कि आपकी skin को lighten, whiten और brighten करते हैं और आपकी skin tone को dull और dry होने से बचाते हैं ये cream आपकी dark spots, acne cast, pigmentation और uneven skin complexion को जड़ से खतम कर देती है और आपकी sun tan, sun burn, black spots और dry और flaky skin को भी हटाती है और आपकी skin को बहुत ज़दा fair, glowing, radiant, spotless और crystal clear बनाती है तो चलिए हम आपको बताती हूँ कि इस cream को कैसे smell किया जाए बहुत ही ज़दे effective results पाने के लिए तो इस cream को use करना बहुत ही असान है, सबसे पहले आप इस cream को एक चोटी से amount लेकर अपने face और neck पर apply कीजिए और इसको gently 10-20 second के लिए अपनी skin पर अच्छे से massage कीजिए और अच्छे से massage करने के बाद आप इस cream को ऐसे ही रात भर के लिए छोड़ दीजिए और अगर आप ऐसे ही लगतार इस cream को दिन में 2 बार, एक सुभा और एक रात को सोने से पहले इस्तमाल करेंगे तो यह आपकी skin को बहुत जदा fair, glowing और lighter, whiter बना देगी और आपकी skin को एक बहुत जदा glowing और radiant look देगी तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आयो तो इसे like और share करना न भूले और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं आसी बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए और subscribe करने के बाद आप उस bell icon को दबाना न भूले मेरे वीडियो की regular और future updates पाने के लिए